गाइस कैसे हैं आप सभी का स्वागत है। चलिए बात कर लेते हैं मंडे के दिन किस तरीके से ओपनिंग देखने को मिल सकती है, क्या हमारे इंपॉर्टेंट लेवल हो सकते हैं। जैसे कि मैं आपको दो तीन दिन से बता ही रहा हूँ कि मार्केट का जो ट्रेंड है वो अपसाइड है, और मैंने आपको ये भी चीज़ें बता के रखी है अपनी वीडियो के अंदर कि मार्केट में देखिए दो चीज़ें होती हैं मेरे हिसाब से। अगर आपका ट्रेंड अप है, ठीक है, ट्रेंड आपका अप जा रहा है तो हर सपोर्ट पे हमको बाइंग करना है, और ट्रेंड आपका डाउन है तो हर रेजिस्टेंट पे आपको सेलिंग करना है। प्लस आपको ये भी चीज़ें पता होना चाहिए कि मार्केट अभी कर क्या रहा है। करने से मतलब कि जो बड़ा पैसा है मार्केट के अंदर वो अभी किस तरीके से डिसीजन ले रहा है मार्केट के अंदर, क्या वो बाइंग कर रहा है या वो सेलिंग कर रहा है, वो चीज़ें हमको पता होना चाहिए। साथ ही साथ में जो आपका अमेरिकी मार्केट है वो किस तरीके से काम कर रहा है, उसमें किस तरीके से मूवमेंट आ रहे हैं। क्योंकि अभी आप देखो ना तो एक चीज़ तो देखिए क्लियर है कि इंडिया मार्केट के अंदर जो रिटेल इन्वेस्टर है या रिटेल ट्रेडर हैं उनका पैसा अच्छा खासा है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जो एफ आई एस का पैसा है, मैंने एक बार पहले भी ये चीज़ें आपको बताई थी कि एफ आई एस ने दबा के सेलिंग किया था और जे वाला लेवल हमको देखने को मिला था, देखिए जे वाला, ठीक है। उसके बाद हमको जे भी लेवल देखने को मिला था। यहाँ पे दोनों लेवल पे मैंने एक ही चीज़ रिएक्ट किया था और वहाँ पे जो मेरे शब्द थे वो ये शब्द थे कि एफ आई एस ने अगर सेलिंग किया कोई बात नहीं है, लेकिन डी आई एस बाइंग कर रहे हैं। सेलिंग जब ही आएगा जब डी आई एस सेलिंग करना चालू कर देंगे और बाइंग नहीं करेंगे। लेकिन डी आई एस ने बाइंग किया था, एफ आई एस सेलिंग कर रहे थे, उससे कोई इतना फ़र्क नहीं पड़ता है। जाएंगे कहाँ, आएंगे इधर ही। ये मैंने आपको उस वीडियो में बोला था, आप जाके देख लेना। अब देखिए वो वीडियो कौन सा है, तो आप इस जगह देखिए, अगर आप देखो तो एफ आई एस और डी आई एस का वीडियो बनाया था, फिर मैंने एफ आई एस और डी आई एस का वीडियो बनाया। तो मार्केट में देखिए ज़्यादा कुछ नहीं है, अगर हम उसको बहुत ज़्यादा हिसाब से समझेंगे तो वो हमको दिक्कत करेगा। अब यहाँ पे देखिए, अगर मैं आपको दो तीन चीज़ें बताता हूँ, ठीक है, इसको देखिए। पहले क्या हुआ था, ये ट्रेंड अगर आप देखो तो यहाँ पे ट्रेंड क्या चल रहा था, देखिए डाउन ट्रेंड आया, ठीक है। जब भी जे रेजिस्टेंट पे आया फिर सेलिंग आई, फिर जे रेजिस्टेंट पे आया फिर सेलिंग आया, फिर जे रेजिस्टेंट पे आया फिर सेलिंग आया। अब जो बड़ा वाला जो कैप्चर मिला था, देखिए यहाँ पे जो इतनी बड़ी देखिए जो सेलिंग मिली थी, ये किस तरीके से मिला ये हमको नहीं पता था कि इतनी बड़ी सेलिंग आ सकती है। हम तो सिंपल जो रेजिस्टेंट वाला प्राइस था हम तो वो फॉलो कर रहे थे बस, हमको नहीं पता है कि वो तेज़ी आ सकती है, लेकिन वो मिल गया, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जैसे ही देखिए यहाँ पे इस वाली देखिए ट्रेंड लाइन को इसने ब्रेक किया, जैसे ही ब्रेक किया तो यहाँ पे क्या हो गया, फिर अप ट्रेंड चालू हो गया था, ठीक है जी, आपको पता ही होगा। फिर इसने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया, ये डाउन ट्रेंड, फिर इसके आसपास जैसे ही ये आना चालू हो गया ये वाले बॉक्स के आसपास, ठीक है, जैसे इसको ब्रेक किया तो ये अप ट्रेंड में, ठीक है। अब यहाँ पे आप समझो, इतना चीज़ें आपको समझ में आ चुकी होगी।
अब जैसे ही देखिए मैं इसको पंद्रह मिनट के चार्ट पे लगाता हूँ और पंद्रह मिनट के चार्ट पे देखिए आपको चीज़ें मैं समझाने की कोशिश करता हूँ तो आपको थोड़ा समझ में आएगा। यहाँ पे क्या था, यहाँ पे देखिए बायर एक्टिवेट थे, ठीक है, पूरे बायर एक्टिवेट हुए। यहाँ पे क्यों सेलिंग आया था, क्योंकि जे वाले जो सेलर थे ये यहाँ पे सेलिंग करने के लिए एक्टिवेट थे, ठीक है। यहाँ पे ये सेलिंग किया, फर्स्ट अटेम्प्ट में सेलिंग किया, सेकंड अटेम्प्ट में फिर ऊपर गया, फिर सेलिंग किया। अब यहाँ पे अगर आप देखो ना तो एक डब्लू पैटर्न हमको समझ में आ रहा है। देखिए आया आपको डब्लू पैटर्न, देखिए इस जगह ये डब्लू पैटर्न बना, डब्लू पैटर्न का ब्रेकआउट। अब देखिए यहाँ पे जो सेलिंग आई थी नौ पंद्रह पे, आपको पता होगा कि तेरह तारीख को क्या हुआ था। तेरह तारीख को गैप के साथ ओपन हुआ, गैप के साथ ओपन होने के बाद ही देखिए यहाँ पे सेलिंग आई। सेलिंग आने के बाद देखिए फिर से इसमें उसी जगह से आपको एक अच्छा कैप्चर देखने को मिला। अब ये ऐसा हुआ क्यों, यहाँ से ऐसा भी हो सकता था कि ये नीचे आया फिर इसको ब्रेक करता तो और सेलिंग आ जाती, लेकिन अभी ट्रेंड क्या है, थोड़ा अप साइड देखिए इस जगह होते हुए दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब ये चीज़ें हमको कैसे पता चला कि ट्रेंड अप साइड है, डाउन साइड भी तो हो सकता है। तो उसको समझने के लिए यहाँ पे अपन समझते हैं एफ आई एस और डी आई एस का डेटा, ठीक है। अब देखिए एफ आई एस ने क्या किया, डी आई एस ने क्या किया। डी आई एस तो ठीक है, क्योंकि यहाँ पे देखिए तेरह सितंबर 2024 को भी यहाँ पे 2530 करोड़ के आसपास की बाइंग की। उसके नीचे भी अगर आप देखो तो लगातार देखिए बाइंग ही आपको करते हुए दिखाई दे रहे हैं। हल्का फुल्का देखिए यहाँ पे आपको प्रॉफिट बुकिंग भी है, सिंपल सी बात है, वो भी इंसान है, अगर पैसा लगा रहे हैं तो थोड़ा सा पैसा प्रॉफिट बुकिंग भी करेंगे, ठीक है। लेकिन उसके बाद भी देखिए फिर से देखिए खरीदारी, फिर प्रॉफिट बुकिंग, फिर खरीदारी। नेट नेट अगर हम देखते हैं तो ये नेट नेट जो आपको दिखाई दे रहा है वो अभी देखिए सात हज़ार नौ सौ नब्बे करोड़ के नेट नेट आपको अभी खरीदारी दिखाई दे रही है। उसके बाद नौ सितंबर से जो हमारे एफ आई एस सो रहे थे, या अगर मैं जो बोलूँ कि इनको इंटरेस्ट नहीं था इंडिया मार्केट के अंदर, तो वहाँ पे भी अगर आप देखो तो एक हज़ार एक सौ सत्तर करोड़, फिर आपको दो हज़ार दो सौ आठ करोड़, फिर अगर मैं बात करूँ तो एक हज़ार सात सौ पचपन करोड़, फिर आपका सात हज़ार छः सौ नब्बे करोड़, फिर अगर हम बात करें तो दो हज़ार तीन सौ साठ पैंसठ करोड़ के आसपास की खरीदारी। यानी जो अभी तक खरीदारी नहीं कर रहे थे अब वो भी खरीदारी करना चालू कर दिए। तो ये चीज़ें देखिए मार्केट के अंदर दिखाई दिया। अब देखिए ये हमारी मन की बात नहीं है, ये सिर्फ हमने डेटा देगा, वो डेटा हमको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब देखिए इसमें अगर हम इसमें देखिए अब इसमें सपोर्ट जो हमारा है वो अब सपोर्ट जे वाला सपोर्ट होगा, ठीक है। अब ये सपोर्ट कैसे बना उसको अपन थोड़ा समझ लेते हैं।
देखिए यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए ट्रेंड आपको थोड़ा चेंज होते हुए दिखाई देगा। यहाँ पे देखिए पूरा सेलिंग वाला था, ये यहाँ पे एक डब्लू पैटर्न बनाया और इसके ऊपर निकल गया, ठीक है। सेलिंग क्यों आया था? क्योंकि ऊपर की साइड एक साइकोलॉजी प्राइस भी था जिसको हम बोलते हैं forty two thousand. Forty two thousand एक साइकोलॉजी प्राइस है, इसलिए हमको वहाँ से सेलिंग देखने वाला था। क्योंकि जो लोग नीचे की साइड देख के फंसे होंगे तो कहीं ना कहीं एक मन में आ जाता है कि भाई मार्केट आ गया है, मेरा प्राइस आ चुका है, मैं आराम करता हूँ, जय श्री राम करता हूँ और भाई अपने माल को लेके निकल जाता हूँ। अब देखिए यहाँ पे आप समझो जी आपका ये पूरा इसके अंदर देखिए एक अच्छा खासा पैटर्न बना हुआ है। अगर ये हल्की फुल्की सी सेलिंग भी दे देता है या गैप डाउन ओपन हो जाता है या गैप मिल जाता है इसको, तो उन सभी कंडीशन के अंदर हमारा अब जो नीचे की साइड सपोर्ट है वो fifty three thousand, fifty one thousand three hundred से लेके fifty one thousand four hundred, ये हमारा बहुत अच्छा सपोर्ट है अब नीचे की साइड, ठीक है। अगर यहाँ पे मिलता है तो यहाँ पे हमको क्या करना है, यहाँ पे हमको बाइंग करके चलना है, ठीक है, क्योंकि अब ये हमारा लेवल बाइंग का लेवल है। क्यों है? क्योंकि यहाँ पे आप समझिए पहले अटेम्प्ट पे सेलिंग आया, नीचे आया, ऊपर गया, फिर अटेम्प्ट पे सेलिंग आया, नीचे आया, फिर इस पे सेलिंग आया, फिर नीचे आ गया, फिर इस पे सेलिंग आया, फिर नीचे आया। यानी मल्टी टाइम अगर आप देखोगे तो मल्टी टाइम देखिए यहाँ पे क्या था, रेजिस्टेंस था, और उस रेजिस्टेंस को इसने ब्रेक किया है वन कैंडल में। यानी आप ये समझो कि जिसको हम बार-बार पार करने की कोशिश कर रहे थे, हम पूरी ताकत लगा रहे थे, और ताकत लगाने के बाद सिर्फ एक कैंडल पंद्रह मिनट की, जो आप देखो ना, एक कैंडल पंद्रह मिनट की बारह तारीख को दो बजे के आसपास उसने पूरा खेल बदल दिया। क्योंकि वहाँ पे जो पैसा लगा ना, वो एक ऐसे इंसान का पैसा लगा है कि अब उसको नीचे आएगा भी मार्केट तो वो खरीदारी करेगा। ये साइकोलॉजी है, ठीक है। तो इस जगह हमारा बाइंग वाला या सपोर्ट लेवल है, जो भी अब सेलिंग आएगी इसके नीचे आएगी, वरना इसके ऊपर से हमको फिर से यहाँ से बाइंग ही देखने को मिलेगा। टारगेट की बात करते हैं, आपका fifty one thousand five hundred, fifty one thousand six hundred, fifty one thousand seven hundred, fifty one thousand eight hundred और fifty one thousand nine hundred fifty, ठीक है। ये हमारे लेवल रहेंगे अगर इसमें सेलिंग आ जाता है। अब ये बात तो रही वो चीज़ के बारे में मैंने आपको बताया जो कभी हो जाती है, किसी को नहीं पता है कि सेलिंग क्यों आया, कुछ न्यूज आ जाती है, कोई खबर आ जाती है, कहीं वॉर हो जाता है, कोई पॉलिसी आ जाती है, कोई रिपोर्ट आ जाती है, बहुत सारे अलग-अलग फैक्टर होते हैं, ठीक है। अब इसको समझते हैं कि अगर ये ब्रेकआउट करेगा तो कैसे करेगा। तो यहाँ पे आप समझो ये पूरा ट्रेंड चल रहा था, इसको अपन थोड़ा सा और ऊपर नहीं लगेगा, ये इधर ही लग पाएगा क्योंकि फिर वो ट्रेंड लाइन चेंज हो रही है, ठीक है। अब यहाँ पे आप समझो, अब जब कंसोलेट कहाँ पे कर रहा है, ठीक है, एक ऐसा प्राइस जो साइकोलॉजी प्राइस है फिफ्टी टू थाउजेंड पे, अब ये यहाँ पे आके क्यों कंसोलेट करने लगा, जबकि देखिए ट्रेंड आप देखिए डाउन अप डाउन अप, ठीक है। अब यहाँ पे जो इसी जगह पे आके कंसोलेट कर रहा है, इसी जगह पे आके कंसोलेट कर रहा है, यहाँ पे ही समय बिता रहा है ये, ठीक है। इतना समय यहाँ पे बिता रहा है, क्यों बिता रहा है? क्योंकि जब एक बड़ा प्राइस आ जाता है तो बड़े प्राइस को पार करने के लिए मार्केट को थोड़ा ट्रिगर चाहिए, उसको न्यूज़ चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे जब बड़े प्राइस को अगर ये ब्रेक करता है, आपका 52,000 को अगर ये ब्रेक करता है, इसमें थोड़ा साइकोलॉजी आप समझिए। पहला कंडीशन, या तो ये इसी जगह कंसोलेट कर रहा है, जो कि कर ही रहा है कंसोलेट, ठीक है, कंसोलेट कर रहा है, कंसोलेट कर रहा है, फिर इसको जो ऊपर की साइड निकालता है तो ये बहुत अच्छा ब्रेकआउट होगा इसके अंदर। दूसरा ऐसा हो सकता है, दूसरा कि मार्केट आपका कंसोलेट करे कि अभी कैंडल आप देखोगे ना तो अभी की जो कैंडल है वो वन आवर्स का, यानी ओपनिंग नीचे की साइड और क्लोजिंग इसके ऊपर प्लस में, प्लस में क्लोजिंग, ठीक है। यानी हम अब जो देखेंगे वो वन आवर्स की कैंडल देखेंगे, अगर ये आपका फिफ्टी वन, फिफ्टी टू थाउजेंड के ऊपर आपका ब्रेक करता है, ठीक है, और ये ब्रेकआउट अच्छा होगा। फिर जिसमें अगर हम टारगेट की बात करते हैं तो आपको टारगेट 52,100, 52,000 आपका 200, 52,300, 52,400, 52,500, 52,600, ठीक है, क्लियर। अब देखिए साइकोलॉजी मैंने आपको बता ही दिया, अप ट्रेंड है, ब्रेकआउट पे कैसे काम कर रहा है, ब्रेकडाउन पे कैसे काम करना है, ठीक है, ये चीज़ें क्लियर हुई। देखिए आपने Telegram Channel को सब्सक्राइब नहीं किया, आप उसको जाके सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अब देखिए लोग हमेशा चार्ट देखते हैं, ट्रेडर चार्ट देखते हैं, लेकिन चार्ट के साथ साथ हमको ये चीज़ें देखना चाहिए, क्योंकि कई बार ऐसी होती है कि कैंडल देखिए, मैं आपको थोड़ा कैंडल का दिखाता हूँ। ब्रेकआउट के साथ हुआ है कैंडल, अच्छा कैंडल बना है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखो कितना बढ़िया कैंडल बना है, देखिए यहाँ पे, ठीक है। एक चीज़ मैंने आपको और बोला था, ये आप मुझे कमेंट के अंदर बताना। इस कैंडल के बाद मैंने आपको बोला था कि एक और ग्रीन कैंडल बनेगा यहाँ पे, ठीक है। आप मेरा वीडियो जाके देखिए, ठीक है, सिंपल सी बात, आप मेरा वीडियो जाके देखिए, वो चीज़ें आपको क्लियर हो जाएगा। कैंडल के साथ देखिए वॉल्यूम, वॉल्यूम पे ध्यान दीजिए कि देखिए मार्केट के अंदर दो तरीके के, एक सेलर होता है, एक बायर होता है। अब जिस सेलर और बायर की फाइट होती है, मार्केट का पूरा किस्सा ही यही है।
कि एक सेलर है एक बायर है, अच्छे लोग हैं बुरे लोग हैं, ठीक है, हर चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। तो यहाँ पे ऐसा नहीं है कि सेलर बुरे हैं या बायर बुरे हैं। अगर सेलर नहीं होंगे और बायर होंगे तो एक ट्रेड कंप्लीट नहीं होगा। आपने माल खरीद लिया, बेचोगे किसको? कोई तो चाहिए ना। लेकिन अगर आपको माल बेचना है तो खरीदने वाला तो कोई चाहिए। तो ये जब दोनों होते हैं जब ही मार्केट काम करता है। तो यहाँ पे देखिए, उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या हुआ, एक ग्रीन कैंडल बना है जो हमारे लिए अच्छी बात है, ठीक है। सपोर्ट मैंने आपको बताई दी है। अब यहाँ पे देखिए एक चीज़ मैं अभी जो बता रहा था उसको थोड़ा ध्यान से देखिए, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ पे देखिए पूरे कितने दिन है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, ठीक है, सोलह दिन है। सोलह दिन में एक दो तीन चार और ये पाँच, पाँच दिन आपको यहाँ पे क्या देखने को मिला, पाँच दिन ही आपको यहाँ पे नेगेटिव क्लोजिंग दिखाई दे रही है। बाकी अगर हम बात करें तो ग्यारह दिन आपको पॉजिटिव क्लोजिंग यहाँ पे देखने को मिली, ठीक है, पॉजिटिव क्लोजिंग। तो ये हमारे लिए बहुत अच्छा है। लेवल मैंने आपको बता दिए, ट्रेड कैसे करना है वो मैंने आपको बता दिया। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको डीमैट अकाउंट ओपन करना है तो उसके लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।